ओके, तो मैं गया था Madgaon Express देखने, जो कि एक Suspense Comedy Movie है starring Pratik Gandhi, Divyendu and Avinash Tiwary. And basically इस शो में ज्यादा लोग नहीं आए थे, बट जितने भी आए थे वो सिचुएशनल डायलॉग्स पे हंस जरूर रहे थे। बट ओवरऑल Movie कैसी है, आइए बात करते हैं। वेल हेलो, मेरा नाम है Yogi और हमारी मुलाकात बार बार होगी। कहानी है तीन दोस्तों की, जहां वो बचपन से गोवा जाने का प्लान करते आ रहे हैं, लेकिन उसे पूरा कभी नहीं कर पाए। बट जब वो बड़े हो जाते हैं तो फाइनली एक गोवा ट्रिप प्लान करते हैं एंड गोवा पहुंच भी जाते हैं। लेकिन इस गोवा जाने में भी जो हिलेरियस ट्विस्ट है, दिवेंदु वाला ट्विस्ट बेसिकली, वो बहुत हिलेरियस था एंड लोग हंस हंस के पागल हुए जा रहे थे। एंड I must say कि यहाँ बार बार आप दिल चाहता है एंड जिंदगी ना मिलेगी दोबारा को बार बार याद करोगे। अरे लिटरली बहुत से सीन्स या गाने भी बीच बीच में उन्होंने उन्हीं दो फिल्म्स के डाले हैं। Movie स्टार्टिंग से बहुत अच्छा ग्रिप लेके चलती है, ट्विस्ट टर्न्स एंड Comedy आपको अच्छे से सर्व की जाती है, बट बीच में कुछ एक जगह you will feel like कि यार ये नहीं होता तो भी चल जाता। लाइक गाने, नोरा फतेही के एंट्री में एक सॉन्ग है और वो अविनाश के साथ भी उसका एक सॉन्ग है नोरा का, उसकी जरूरत भी नहीं थी। दो कैमियोज है फिल्म में, एक एक्सटेंडेड कैमियो एंड एक जस्ट कैमियो, वो भी दो बार, लेकिन दोनों अच्छे हैं। फिल्म ढाई घंटे की है एंड ये एक ऐसी फिल्म है जिसे बेसिकली आपको अपने दोस्तों के साथ देखने में ज्यादा मजा आएगा। Kunal Khemu का डायरेक्शन है एंड मैं तारीफ करना चाहूंगा इनके डायरेक्शन की कि इन्होंने Comedy को क्रिंज नहीं बनाया। नहीं तो आजकल की Comedy जहां एडल्ट जोक से भरी हुई होती है, वहां इसकी Comedy आपको फ्रेश लगेगी। थोड़ी बहुत एडल्ट है बट ऐसी कि आप फैमिली के साथ भी देखोगे तो भी ऑकवर्ड फील नहीं करोगे। साथ ही में जितने भी एक्टर्स है उनको लेकर भी मैं ये बात बोलना चाहूंगा कि इनकी कास्टिंग बहुत बढ़िया की गई है। Like Kanchan Comedy and Mendoza, perfect भाई। बाकी जो तीन मेन लीड है उसमें प्रतीक गांधी एंड दिवेंदु की एक्टिंग केमिस्ट्री आपको सबसे ज्यादा पसंद आएगी। Nora again used as glamour material, जिसका होना ना होना एक ही बराबर है। बहुत दिन बाद एक फ्रेश Comedy एक्सपीरियंस आपको Theatre में मिलेगा। हाँ, कुछ एक फ्लॉज जरूर है बट ओवरऑल ये आपको एंटरटेन का तड़का जरूर प्रोवाइड करती है। अरे हाँ, फिल्म खत्म होते ही उठ मत जाना, एक मिड क्रेडिट सीन है जो अगेन एक कॉमिक एलिमेंट ऐड करता है एंड उसके बाद एक गाना है। सो ओवरऑल देखते हुए it's a good watch film. Even कोई एकदम वल्गर सीन वगैरह भी नहीं है, तो आप फैमिली के साथ भी देखना चाहो तो जरूर देख सकते हो। मेरे तरफ से इस फिल्म को आराम से तीन स्टार्स।